हलो गाइस, वेलकम बेक टो आर न्यू ब्लोग, आई होप आप एक तम ठीक होंगे, खुशाल होंगे, तो चलिए आज कब लोग शुरू करते हैं, मैं जतिन भाई और मैं हस्बिन जा रहे हैं, आज पिलानी मामा जे ने हमें इन्वाइट कर दिया था, ममी नाना से मिलने पहल ही भागे थे, तो मामा ने बोला, पूचा और सौरफ को बला लेते हैं, फिर हम लोग पहुच गे थे, फिर पिलानी, फिर हम लोग कहीं घूमने के लिए चले गे थे, तो यह देखिए, यह है सरस्वती टैंपल, हम लोग यहाँ पर आये थे, मैं जतिन, सचिन भाई, मम्मी और सौरफ जी, तो यह सरस्वती मा का मंदिर था, इसमें हमने सरस्वती मा के दर्शन करें, यह काफी अच्छा व्यू था, चारो तरफ खूब सारी हरियाली थी, फ्लार्स, बहुत, टैंपल भी बहुत अच्छा बना हुआ था, मतलब एक पूरा मारफल का काम था, और बिल चांती थी चारो तरफ, तो बहुत अच्छी वाइब सारी थी अंदर से, तो हमने सरस्वती मा के दर्शन करें, फिर प्रिशाद काई, फेरी लगाई, फिर हम लोग बाहर आगे थे, और हमने फोटो फगरा क्लिक करी, बस हम मंदिर के बाद हम लोग चले गए थे, बिल्ला स साइंस म्योजियम में, तो हमने वहाँ पे इंडियन फर्स्ट का देखी, फिर ये पूरा बाहर से ही देखा, क्योंकि ना अंदर एंट्री नहीं मिल रहे थी, अंदर कुछ कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था, तो हम लोग ने सिर्फ बाहर बाहर से जो भी था, देखने का व केंट्री नहीं मिलेगी, वैसे भी दो ढ़ाई महीने के लिए अंदर से बंद है, क्योंकि इसमें काफी कुछ काम चल रहा है अंदर, तो हम लोग फिर अच्छा तो नहीं लगा, क्योंकि गए फिर ऐसे ही कुछ देखे बिना वापस आना, फिर भी ठीक था, बार, मैंने तो पहले एक बार देख रहा है, स्कुल आउटिंग गई थी हमारी, तो मैंने तो देख रहा है, ये काफी अच्छा भी हो है, हाँ काफी, देखा, वो एरूटले, ये हो तो काफी अच्छा है यहां का, बट हमें अंट्री नहीं मिल रही है, अंदर जाने की परमेशन नहीं मिल रही है, अब हम जा रहे हैं वापस, यहां पर हमें अंदर जाने की परमेशन तो मिली नहीं तो, पर हम अंदर ही जा रहे हैं, कहीं पर नहीं जा परी, आए थे हम 5 बज़े निखले थे फिर भी बंद हो गया अब हम लोग आगे बिट्स क्लाक टावर और तो सब कुछ बंद मिला पंचवर्टी म्यूजियम सब कुछ बंद था तो अब हम आगे बिट्स का जो टॉप मॉस्ट कॉलेज है वहाँ वीव तो यहां हर जगह अच्छ है काफी ग्रिनरी है चारो तरफ यह बिरला इंस्टिटीट ओफ टेक्नोलोजी और साइन्स पिलानी बिट्स पिलानी है यह चाहिंजीन ही होती है यह टॉप मॉस्ट कॉलेज में से एक इंडिया का यह देखिए यहां का वियू रमास्त है वेट कर रहे हैं हम घूंग को बहुत ठक गये हैं बटन खाना कबन के आएगा ओर्डर को बहुत पहले कर दिया था सारे ऐसे बैठी है जोग से अंकर शचिन बोल गया है वाइनली सौरव जी का शेक आ गया है पीके बता ये कैसा है मेरे मेरे फेवरेट फ्लेवर को पी रहे हैं आज सारे जने सारे स्टोवेरी फ्लेवर पे टूट पड़े हैं फाइनली कुछ तो आया ये हमारा पीजा भी आ गया है गाइस अभी टेस्ट करके बताते हैं यहां के कैनोट प्लेस पे कैसा सब मिलता है महंगा तो बहुत है बहुत जादा महंग है सब कुछ घूंब फरने के बाद नेक्स टेफर हम वापिस भीवाने के लिए तैयार हो लिए थे यहां पे मामी जी नाना दोनों भाई मामा जी और सारे हमारे वेट में थे टीका बगएरा करके क्योंकि उस सैट मामा के सैट डिवाज है बटेउ को टीका करके विदा करता है ऐसे ही लड़की को यहां मामा जी इनको अशिरवात दे रहे हैं और मामा जी ने ममी को जतिन को और मेरे को अपने स्टेल में आशिरवात दिया वो हमेशा ऐसे थपड मार के हमें आशिरवात देते हैं तो यहां पर ममी को भी प्यार भरे दो थपड़ लगे फिर जतिन की बारी आगी और लास्ट में मेरे को भी जाते ही भी ममा जी सिर्फ ऐसे ऐसे मारते हैं तो गाइस अब हम वहाँ से आगे थे आई होप आपको हमारा व्लोग अच्छा लगा होगा तो प्लीज हमारी व्लोग को वीडियो को लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन का बटन प्रेस कर दीजिएगा ओके बाइक